So hey guys, आज हम charger के बारे में डिस्कस करने वाले हैं। आप देख सकते हैं यहाँ पे charger है जो मैं लोकल मार्केट से लेके आया हूँ। इसका हम इसको बाहर निकाल लेंगे प्लास्टिक में, मतलब लोकल मार्केट से ही जस्ट मैं कुछ दिन पहले लेके आया, तो मैं सोचा कि आपको इसके बारे में बता दूँ। तो इसको हम जस्ट प्लास्टिक से निकाल लेते हैं। तो आप देख सकते हैं इस तरीके से charger है। ये सिंगल बैटरी फाइव एम्पियर का battery charger है और फाइव एम्पियर कैपेसिटी के हिसाब से चार्ज करेंगे, मतलब ज़्यादा से ज़्यादा उसका जो एम्पियर होने वाला है, जो बैटरी होने वाली है, पाँच एम्पियर के हिसाब से चार्ज करेंगे। तो ये single battery charger है। इस तरीके से आप देख सकते हैं यहाँ से निगेटिव पॉजिटिव टर्मिनल जोड़ने के लिए इस तरीके से वायर यहाँ पे दिए गए हैं। ये सिंगल बैटरी सिंगल बैटरी आप चार्ज कर सकते हैं। इसकी प्राइसिंग मैं आपको बता दूंगा कितने में आएगा। और तो इस तरीके से पॉजिटिव नेगेटिव टर्मिनल होने वाले जो बैटरी के पॉजिटिव टर्मिनल पे लगाना है। तो बैटरी आप देख सकते हैं एक डिस्चार्ज बैटरी है, तो इसको हम चार्ज करके आपको दिखाएंगे। और इस तरीके इसका ये वायर होने वाला है। तो इसका मैं कनेक्शन कर लेता हूँ और ये ऑन कर देता हूँ। उसके बाद में हम इस पर बैटरी कनेक्ट करके दिखाएंगे। तो इस तरीके से आप देख सकते हैं यहाँ पे एम्पियर मीटर लगाया हुआ है। ये लोकल मार्केट से मैंने लाया है, कितने का है वो भी मैं आपको बताऊंगा। बैटरी हम कनेक्ट करके भी आपको दिखाने वाले हैं। यहाँ पे फ्यूज़ है, ओवरऑल आप देख लीजिए रियर साइड में यहाँ पे ये फ्यूज़ दिया गया है, यहाँ पे भी आप देख सकते हैं। और इस तरीके से ये ओवरऑल ये charger होने वाला है। यहाँ पे भी फ्यूज़ है और ये लाइट इंडिकेटर करेगा पावर की लाइट। अगर इसमें कुछ इशू आता है तो ये फ्यूज़ ही ख़राब होता है, तो फ्यूज़ के बारे में भी थोड़ी देर के बाद में मैं आपको बताऊंगा, पॉजिटिव निगेटिव। और ये एम्पियर कंट्रोलर, यहाँ से आप इसको एम्पियर कंट्रोल भी कर सकते हैं। तो सबसे पहले हम ऑन कर लेते हैं और बैटरी से कनेक्ट करके आपको दिखाते हैं। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं हमारा ये charger ऑन हो गया है, इसलिए यहाँ पे लाइट भी लग गया है। फ्यूज़ उड़ जाएगा यहाँ पे अगर कुछ इशू आता है तो। फ्यूज़ मैं आपको दिखा देता हूँ इस तरीके से, यहाँ से जहाँ से भी आप ये बनाएंगे तो वहाँ पे आपको एक फ्यूज़ मिलेगा। जहाँ से भी आप बनाएंगे तो ये देख सकते हैं आप इस तरीके से फ्यूज़ है, लाइट बंद हो गया। कुछ खराबी आती है तो ये फ्यूज़ खराब हो जाएगा, आपको फ्यूज़ डालना पड़ेगा। charger को कुछ नहीं होगा, इसलिए लाइट बंद हो गया। तो जब भी कुछ इश्यू आता है तो लाइट बंद हो जाएगा, यहाँ से फ्यूज़ आपको चेंज करना पड़ेगा। ये ऑन हो गया है, आप देख सकते हैं। अभी हम करेंगे बैटरी कनेक्ट। तो यहाँ से पहले हम बंद कर देते हैं। हमारे डिस्चार्ज बैटरी है तो ये कनेक्ट करके हम आपको दिखाते हैं। निगेटिव पॉजिटिव टर्मिनल प्रॉपर आप जोड़िए। अब निगेटिव में निगेटिव तो आप देख सकते हैं ये निगेटिव टर्मिनल यहाँ पे लिखा हुआ होगा, आप प्रॉपर देख के लगाइएगा। और यहाँ पे पॉजिटिव, अब यहाँ पे हम ऑन कर देंगे। देख सकते हैं कांटा ऊपर आ गया। तो ये अभी तीन एम्पेयर के हिसाब से चार्जिंग शुरू है। चार्जिंग बढ़ाएंगे, चार्जिंग बढ़ गई, और बढ़ाएंगे और बढ़ गई। तो देख सकते हैं आप चार्जिंग बढ़ गई, ये पाँच एम्पेयर तक के चली गई। तो हम इसको कम करके ही रख देंगे। अगर आपकी बैटरी काफ़ी ज़्यादा डिस्चार्ज है, मान लीजिए कि आपने बैटरी चेक की मल्टीमीटर पे और ये जो बारह वोल्टेज की बैटरी होने वाली है, मतलब जो चार्ज बैटरी है वो बारह एम्पेयर की होती है, सॉरी बारह वोल्टेज की होती है, बारह से ऊपर में। और अगर आपकी बैटरी दो या तीन वोल्टेज पे ही है तो आप कम एम्पेयर के हिसाब से ही उसको चार्ज कीजिए, ज़्यादा पावर मत दीजिए, क्योंकि होता ये है कि कम एम्पेयर से बैटरी, कम वोल्टेज की बैटरी आप चार्ज करेंगे, फ्यूज़ हो जाएगा, लाइट बंद हो जाएगा, फ्यूज़ हो जाएगा, फ्यूज़ उड़ जाएगा, इन्वर्टर में दिक्कतें आती है। अगर काफ़ी कम इसका वोल्टेज बैटरी का है तो। अगर बैटरी बारह वोल्टेज की है, कोई डाउन होगी तो दस ग्यारह पे ही है तो कोई इशू नहीं आता है। काफ़ी कम अगर उसका वोल्टेज रहा तो इन्वर्टर में भी कभी कभी इशू आता है, क्योंकि वो पावर उतना खींचने में काफ़ी मतलब सक्षम नहीं हो पाता है और फ्यूज़ उड़ जाता है। अब कोई कोई जो charger है उसके फ्यूज़ बाहर दिए गए, किसी किसी charger के फ्यूज़ अंदर दिए गए रहते हैं, तो उस वजह से दिक्कतें आती है। अब ये बैटरी के charger में फ्यूज़ बाहर दिया गया है, कुछ इशू आता है तो फ्यूज़ ही उड़ जाएगा, फ्यूज़ हम यहाँ से निकाल के दोबारा लगा सकते हैं। कुछ दस रुपये का फ्यूज़ आता है जो मैंने आपको थोड़ी देर पहले दिखाया है। तो इस तरीके से ये बैटरी charger होता है। तो ये मैंने कितने में लिया, मार्केट में ये दो हज़ार रुपये तक के आपको मिलेगा खरीदी प्राइसिंग, कोई डेढ़ हज़ार रुपये में भी बेचता है। आपको पता है एग्जैक्ट मैन्युफैक्चरर कहाँ है तो आपको एक काफ़ी कम प्राइसिंग में आने वाला है। अब मैं आपको इसका एग्जैक्ट प्राइस बताता हूँ कि कितने में मुझे आया है। तो मैंने ये खरीदी प्राइसिंग किया है नौ सौ रुपये में। जी हाँ दोस्तों, ये मैंने नौ सौ रुपये में खरीदी प्राइसिंग किया है। सिंगल battery charger है और आप इस पर डेढ़ सौ एम्पेयर तक के बैटरी चार्ज कर सकते हैं। पर ये छोटा battery charger है तो मैं आपको जनरली बताना चाहूँगा कि आप पैंतीस से चालीस एम्पेयर तक की बैटरी चार्ज कीजिए। ये battery charger मतलब बेनिफिशियल है जो छोटे battery charger होती है, छोटी बैटरी होती है, आ, जैसे मोटरसाइकिल की फाइव एल बी, नौ एल बी, चौदह एम्पेयर तक के वही चार्ज कीजिए। बड़े भी करेंगे तो उसके लिए बड़ा charger आता है, पर ये बैटरी charger जो है ये पैंतीस से चालीस एम्पेयर तक के चार्ज कर सकते हैं। पर जहाँ से मैंने ख़रीदा है वो बोले कि डेढ़ सौ एम्पेयर तक की भी आप बैटरी चार्ज कर सकते हैं, इसकी इतनी कैपेसिटी है। पर जनरली हम लेके चलते कि पैंतीस से चालीस एम्पेयर तक के आपकी घर में टू व्हीलर की बैटरी होंगी या कोई बैटरी होंगी, और आप या फिर कोई कोई जो शॉप होंगी जिनकी हैंडमेड जो बाहर बैठते हैं, कोई ठेला होगा, तो उसके लिए charger के लिए आपको एक बैटरी की ज़रूरत पड़ती है। जो रात के समय में आप बैटरी से लाइट चलाते हैं तो आपको डेली या दो दिन में बैटरी चार्ज करने की ज़रूरत पड़ेगी, तो इस तरीके से charger आप ले सकते हैं।
ऑनलाइन में भी charger आपको मिलते हैं, पर उसमें कुछ खराबी आएंगी तो आप दिखाएंगे किसको, इसलिए लोकल मैन्युफैक्चरर कोई आपके पास में होगा उससे खरीद लीजिए। और कुछ इशू आता है तो उनके पास में आप लेके जा सकते हो। और ये दोस्तों charger काफ़ी सालों तक भी चलते हैं, वारंटी कम वो देते हैं, तीन चार महीने की देते हैं, पर ये दो साल तीन साल, मेरे पास कुछ पुराने charger है जिसको दो ढाई साल हो गए, वो अभी भी चल रहे हैं सेम सेम कैपेसिटी के। ये देख सकते हैं, ये है मीटर, ये पावर, ये डी सी fuse. यहाँ पे देख सकते हैं वोल्टेज हम बढ़ाएंगे, वोल्टेज बढ़ गया। तो इस तरीके से ये बैटरी है, इस तरीके से ये charger है। कनेक्शन प्रॉपरली दीजिए। सिर्फ नौ सौ रुपये में मात्र मैंने ये लिया है। पाँच एम्पीयर के हिसाब से बैटरी चार्ज करेंगी। अब पैंतीस एम्पीयर की बैटरी है ये, पाँच एम्पीयर के हिसाब से चार्ज करने में अभी ये दस पे है, तो बारह पे जाने के लिए इसको कम से कम दो घंटा लगेगा, उससे भी कम टाइम में चार्ज कर देंगे। अगर काफ़ी ज़्यादा डिस्चार्ज है तो दस घंटा रखना पड़ेगा। छोटी बैटरी है आपकी तो तीन चार घंटे में फुल डिस्चार्ज हो जाएंगी इस charger पे। तो ओवरऑल आप देख सकते हैं इस तरीके से charger होता है। ये इन्फॉर्मेशन आपको पसंद आएगी तो वीडियो को लाइक कर लीजिए, क्वेश्चन होगा कोई क्वेश्चन कीजिए, और चैनल में नए होंगे तो सब्सक्राइब कर लीजिए ताकि आने वाली इस तरह की एक वीडियो आपको हमेशा मिलते रहे। और कोई क्वेश्चन आपको इसके अगेंस्ट में होगा तो आप हमें कमेंट बॉक्स में कमेंट भी कर सकते हैं। तो आज के लिए इतना ही, इस तरह कुछ नहीं, मिलते हैं किसी नए वीडियो के साथ में, तो मिलते हैं अगले वीडियो में।